क्या आप जानते हैं कि हमारे शरीर का एक ऐसा पार्ट है जो ये प्रेडिक्ट कर सकता है कि फ्यूचर में आपको हार्ट अटेक हो सकता है या नहीं? मैं बात कर रहा हूँ इयर लोब की. अगर इयर लोब में एक डाइगनल लंबी सी गहरी लाइन है तो इसे फ्रेंक साइन कहते हैं. डॉक्टर सैंडर टी फ्रेंक ने 1973 में ये बताया था कि अगर किसी के इयर लोब में ये गहरी लंबी लाइन है तो ये एक इंडिकेटर है कि उस मरीज को फ्यूचर में हार्ट अटेक होने के चांसेज हैं. आज भी कई स्टेडीज हैं जो फ्रेंक साइन को हार्ट अटेक का एक इंडिकेटर मानती हैं. लेकिन कई स्टेडीज ऐसी भी हैं जो इसका संबंध बॉडी के अलग फैक्टर्स जैसे ओल्ड एज में होने वाली जूरियां, शरीर का वजन, ब्लड प्रेशर या ब्लड क्ल इडियोलोजिस से बात करें, जो आपको स्पेसिफिक रिस्ट फैक्टर्स के लिए असेस करेंगे और आपकी रिपोर्ट्स की आधार पर प्रॉपर गाइड करेंगे.